कीडों के अतिरिक्त रोग भी सर्सों की फसल को अत्यधिक लुक्सान पहुंचाते हैं सफेद रोली जुलसा और तुलासिता रोग से पत्तियों पर धब्बे बन जाते हैं और पत्तियां गिर जाती हैं अत्यधित प्रकोप होने पर दो किलो मैंको जेब प्रति हैक्टेर छिड़कना चाहिए और जरूरत पढ़ने पर बीज दिन बाद इसे दोरा भी सकते हैं आग्या रोग औरोबंकी नामक पर जीवी पौधे से होता है ये पौधे सरसों के पौधों की जड़ों पर उगाते हैं और उनका रज चूस कर बढ़ते हैं जहां अक्सर इनका प्रकोप रहता हो उनक्षेत्रों में सरसों की दुर्गा मनी किस्म की बुवाई करना ठीक रहता है बार-बार सरसों की फसल लेने से तना गलन रोग होने की संभावना बढ़ जाती है इसलिए फसल चक्र अपनाने से इस रोग से बचा जा सकता है इनके अत्रित सरसों की फसल को पाला भी नुक्सान पहुँचा सकता है पाला पढ़ने की आशनका हो तो एक लिटर तनुगंधक का तेजाब एक हजार लिटर पानी में मिला कर फसल पर छिड़काव करके फसल को पाले से बचाय जा सकता है का पाले से